स्टॉक में आप सबका बहुत स्वागत करता हूँ और मैं वीश करता हूँ कि 2024 की दिवाली आप सब के लिए बहुत सारी वेल्थ लेकर आए और इसी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए 2024 की दिवाली में मैं आपके साथ कुछ मुल्टिवेगर स्टॉक का डिस्केशन करूंगा एनालिसिस करूंगा और आपके साथ उसका पोटेंशियल क्या है क्योंकि यह भी चेक करना जरूर है कि उसमें आने वाले फ्यूचर में ग्रोध पोटेंशियल कितना है लेकिन 2024 की दिवाली की बात करें उससे पहले आपको य मेरे यूटूब का जो चैनल है वहां जाके दिखाना चाहता हूं जैसे आप देख सकते हो यह मेरा यूटूब का चैनल है वहां पे 2022 में मैंने वेडी को खैतान के उपर डिस्केशन किया था अब देख सकते हो लिवाली पीक मिल्टी बेकर स्टॉक 2022 का जो उसका पब्लिश दिन गुणा अल्रेडी हो चुका है तो इसी तरह से मैं चाहता हूं कि इस बार की दिवाली में मैं आपके लिए पहत्रिंग स्टॉक एनलिसिस लेकर आऊँ तो बात करते हैं दिवाली 2024 2024 की दिवाली में मैं आपके साथ दो स्टॉक डिसकेशन करूंगा लेकिन उससे पहले मारकेट पे नजर करना ज़रूरी है क्योंकि कभी वी आप स्टॉक में इनवेस्ट करो तो overall market क्या है वो ज़ानना ज़रूरी हो जाता है क्याकि problem यह हो जाता है कि अगर आप ऐसे गलट time में invest कर लेते हो तो आपका जो buying price है वो गलट हो जाता है और आपके लिए holding period जादा हो जाता है वो आपको हमेशा ध्यान में रखना है तो nifty indices और sensex दोनों देखे तो वो तकरीबन 7-7.5% अल्रेडी उसमें correction हो चुका है और य हो जाती है तो फिर वो कौन से दो stocks है जहां पर हमें buy करने की एक उम्मीद आ रही है तो वो दो stocks के मैं बात करूंगा लेकिन उससे पहले market नीचे कितना आ सकता है वो भी check कर लते तो market nifty indices की बात करे तो वहां पर अभी फिलहाल downtrend clearly दीख रहा है falling pennant एक pattern नजर आ रहा है उस को breakout किया तक्रीबन उसने breakout जो किया था वो जून में किया था जून के बाद उसमें massive bull run रेखा लेकिन वो चैनल में फिर से वापिस अगर आ जाता है तो तो तेईस-500 से लेके तेईस-650 के level मुझे बिल्कुल दीख रहे हैं यानि हो सकता है निफ्टी और 2-3% साइध करेक् कितना करेक्ट होगा कब होगा यह कोई नहीं जानता लेकिन एक possibilities है तो फिर इसका मतलब यह हो सकता है कि अगर fundamentally sound कोई stock है तो उसमें partial investment बहुत ही जरूरी हो जाता है तो फिर ऐसे गीरते मार्केट में वो कौन से दो stock से उसका discussion करेंगे लेकिन उससे पहले दिवाली 2024 में मैं stocks है जो अलग-अलग sector से जुड़े हैं बहुत जरूरी हो जाता है लेकिन यह दोनों sectors अभी फिलाल सिर्फ इंडिया में नहीं लेकिन पूरे वर्ल्ड के लिए एक emerging sector बन चुके हैं उसमें से सबसे पहले sector पर discussion करेंगे वह सब का प्यारा artificial intelligence जिहां इसकी चर्जा बहुत हो करेंगे उसी से रिलेटर एक बहुतरीन स्टॉक का एनालिसिस में आपके लिए शेर करना चाहता हूं दूसरा renewable energy से जुड़ा हुआ स्टॉक है बहुत ही पॉपिलर स्टॉक है और उसी स्टॉक के साथ मैं आज का वीडियो शुरू करता हूं जी हां उस कंपनी का नाम है सु उसका FIS था वो उसके बात लगाता उसमें अभी फिलहाल इंक्रिमेंट हो रहा है और यह इंक्रिमेंट काफी बड़ा इंक्रिमेंट है क्योंकि अगर मैं जून 2023 के बाद जो साड़े साथ परसंटेज का जो उसका स्टेक था वो आज 21.5 परसंट है तो उसके साथ जैसे FIS क में क्या changes हुआ है वो देखना जरूरी हो जाता है तो वो saturation को जैसे उसने break किया तो उसी तरह जब वो saturation था FIS का तब stock का price 13 था और वहां से वो 85 हो चुका यानि तक्रिवन 550 परसंट rise हो चुका है और ये FIS क्यों आ रहा है उसके पीछे कोई logic तो होना ही चाहिए तो वो logic दूनने की कोशिश करते हैं तो sales figure देखे जिसको हम top line बोलते है business channel में ज़्यादा तर बोलते है कि top line में अच् sales figure 1142 करोड था वो आज लगातार बढ़ रहा है लेकिन यहां पर एक trend है वो trend क्या है जुलाई से लेके April उसका जो sales का figure है वो लगातार बढ़ रहा है 2021-22 में बढ़ा 2022-23 में बढ़ा 2023-24 में भी बढ़ रहा है यानि उसके sales में increasing trend मुझे नजर आ रहा है लेकिन उसके 2021 से ले यानि 3-year quarter growth देखे तो वो तकरीबन 77% है है humongous है और यहीं से आपको पता लगता है कि FII stake क्यों बढ़ा रहा है लेकिन हमें और भी बाते और भी data check करना चाहिए वो हो जाता है bottom line नेट profit देखे 2022 में 56 करोड था वो आज 302 करोड हो चुका है यानि पिछले 8 quarter से उसका जो FII stake बढ़ना और उसके साथ उसका net profit भी लगातार बढ़ रहा है आगे बढ़ते हैं और discussion करते हैं कि इसमें fair price कहां पे बन रही है क्योंकि कई बार क्या होती है company बहुत अच्छा growth कर रही है सही बात है लेकिन अभी फिलाल हमने क्या देखा PSU banks PSU sectors defense sector अपने all time high से 30% 40% गीर च चुका होगा इसका मतलब यह है कि कौन से भाव पर हमें entry लेनी चाहिए यानि गुजरात से जो जुड़े लोगे उनके मालूम है भाव बगवान चे यानि वह price कौन सी है जहां पे stock में entry बन सकती है तो वह चेक कर लेते हैं 100 daily moving average के इसाब से जो उसका एक support बन रहा है वह 67 रहा है लेकिन उसका जो previous breakout पॉइंट था वह हो रहा है 53 से लेके 57 और यही important level क्यों बन जाता है क्योंकि जैसे ही मैं trendline support के नजरिये से देखू तो वह level तक्रिवे 55 से लेके 60 के बीच में आ रहा है यानि मोटा मोटा मेरे हिसाब से 55 से लेके 60 का बहुत ही strong important support zone के लिए बन स साथ क्यों share कर रहा हूं क्योंकि हो सकता है अगर निप्ती में और correction आये और सुझलन का stock अगर आपको इस बाव में मिल रहा है तो मान लेना यह बहुत ही super sound support zone में trade हो रहा है आगे बढ़ते हैं अब सबसे बड़ा सवाल इसमें potential क्या है growth opportunity कितनी है तो उसके लिए मैं आपक इछले 4 साल में अगर compound growth की बात करें तो 17% है 17% अगर यह 17% को मुझे अगर time में convert करना है यानि मुझे यह जानना है कि कितने साल में यह figure double हो सकती है यानि सीदा सीदा मोटा मोटा है sales figure यहां से कितने साल में double हो सकता है और sales figure अगर double होता है तो आप जानते हो कि उसके stock में उससे भी ज़्यादा पोटेंशल बन जाता है, तो सबसे पहले चेक करते हैं, बहुत ही एफेक्टीव फॉर्मुला है, अगर आप 72 से sales, माफ किजेगा, CAGR growth को divide करते हैं, तो आपको time मिलेगा कि इतने साल में ये उसका जो revenue है, यहां से double हो सकता है, और वो कितना आ रहा है, चार साल, आने वाले चार साल में अगर 17% के साथ growth करता रहा, तो सूजलॉन का sales growth चार साल में double हो जाएगा, और फिट stock कितना भागेगा, यह आप अंदजा लगा सकते हो, तो यह था अपना पहला stock discussion, सूजलॉन आगे हम दूसरे stock के उपर discussion करने वाले, stock number 2, जैसे हमने discussion किया था, बहुत ही प्यारा artificial intelligence से जुड़ा stock है, उस stock की मैं बात करूँ तो वो five domains में work करता है, मोटा मोटा उसको आप portfolio बोन सकते हैं, high performance computing solutions प्रोवाइड करता है, जिसको आप super computer भी बोल सकते हो, data center server प्रोवाइड service भी प्रोवाइड करता है, high performance solutions भी प्रोवाइड करता है, और important AI systems भी install करके देता है, तो पांच डोमेन में ये company काम कर रही है, इस company में एक बोलता है ना benchmark की बात करें तो ये recently launch हुआ IPO तीन साल, चार साल पुरानी company है, लेकिन important thing है कि इसके जो super computer है, पूरे world में top 500 में सामी होते हैं, और अब तक वो 300 ऐसे computer, super computer कर चुकी है, तो ये company का नाम क्या है, जी हाँ, इस company का नाम है net web technologies, बहुत ही fundamentally sound company है, मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्यों कि सीधा हम देखते है, top line growth, top line growth यानि क्या हो जाता है, sales 69 करोड का आज 251 करोड है, यानि सिर्फ दो साल में ये company अपने sales को 3.6 times कर चुकी है, आगे bottom line net profit देखे 6 करोड का था, 22 में वो 28 करोड हो चुका है, यानि sales growth के compare में इसका जो net profit है, वो 4.3 times हो चुका है, 4.3 times अल्यडी हो चुका है, यानि top line growth, bottom line growth दोनों बढ़िया है, तो फिर company में दिक्कर क्या है, मुझे तो कोई दिकर नजर नहीं आ रही है, क्याकि एक और data में आपके साथ set करना चाहता हूं, वो है FIIs, FIIs लगातार इसमें stack थोड़े थोड़े अंतर में बढ़ा रहा है, लेकिन important चीज़ यह है कि इसमें इतना indices heavy correct हुआ है, शाड़े 7% लेकिन इसके FIIs में अभी तक कोई reduction नहीं हुआ हुआ है कि September quarter में जो उसका FIIs है, वो अब तब का highest FIIs stake है, आगे बढ़ते हैं और एक चीज में आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, कभी-कभी क्या होता है, कंपनी अच्छा perform करती है, लेकिन उसका management की commentary क्या है, वो भी देखना चाहिए, तो यह मेरा खुद का tweet है, आप मुझे Twitter में at the rate stockman idea कर रहे हुए, सर्ट तो वहाँ पर में मिल जाऊंगा, वहाँ पर में important news होती है, को important development हो रहे है, वो वहाँ पर जल्दी में share कर पाता हूं, क्योंकि वीडियो बनाना कई बार क्या हो जाता है, लेंदी process हो जाती है, तो आप मुझे Twitter में डून सकते हो, लेकिन य management क्या बोरा है कि we will growth with 35%, यानि management खूद इतना confident है कि आने वाले साल में वो 35% growth करने के लिए ready है, आगे बढ़ते हैं, फिर से भाव बगवान चे, तो वो support क्या बन रहा है, trend line के हिसाब से वो support देखे, तो वो कितना आ रहा है, 2400 से लेके, 2450 के बीच में आ रहा है, लेकिन CMP 25 के आसपास है, और moving average support देखे, तो वो तक्रीबन 25 के आसपास ही हा रहा है, इसका मतलब ये बन रहा है कि net web technologies, 2400 लेके, 2500 लेके, एक demand जौन में सायद trade कर सकता है, और indices और correct होते हैं, तो ये अच्छा मौका आपके लिए बन सकता है, चेक करते, potential क्या है, potential चेक करने के figure देखा, 69 करोड था, 3.6 टाइम हुआ, यानि ये CIGR growth देखे तो वो तक्रीबन 33% है, यानि ये 33% को मैं time में convert करू, तो इसका मतलब ये हो रहा है कि आने वाले सिर्फ दो साल में इसका जो 200 करोड का revenue है, वो 500 करोड हो जाएगा, यानि double हो जाएगा सिर्फ दो साल में, ये थे हमारे दोस्टॉक्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत बुलना, चैनल को सब्सक्राइब करना, we need your support friends, तब तक के लिए नमस्कार.